Hi everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग जा रहे हैं एक स्टेकेशन प्लस crab hunting के लिए। तो पूरा मेरा ये वीडियो देखते रहिए और मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए, जो आपका मन करे वो करिए। लेकिन ये आज जो हम लोगों ने एक ट्रिप प्लान किया है, ये जस्ट एक वन डे का ट्रिप है, लेकिन इसमें बहुत सारा adventure हुआ क्योंकि हम लोगों ने लाइव crab hunting की dubai में। dubai से वन आवर थर्टी मिनट्स के डिस्टेंस में उम्म अल कुवैन बोल के एक तो जगह है, वहाँ पे एक resort है, flamingo beach resort cum hotel. हम लोग वहाँ पे पहुँचे और हम लोगों ने वहाँ पे जाके एक दिन का स्टेकेशन लिया। तो हम लोगों का वो सी व्यू रूम था, तो सी व्यू रूम इसलिए वो वाला जो दूर में जो बिल्डिंग दिख रहा है उसमें हम लोग रह रहे थे। तो वहाँ से सी एकदम नज़दीक पड़ता है और ये यहाँ पे भी गार्डन व्यू, पूल व्यू का दूसरे रूम्स भी अवेलेबल है। तो यहाँ का होटल का पूल भी बहुत ही अच्छा था और बहुत डीप भी था, तो बच्चे भी जा सकते हैं और बड़ों के लिए भी हो सकता है, क्योंकि एक, एक टाइप पे स्लोपिंग टाइप का था, तो एक साइड पे थोड़ा कम था और एक साइड पे बहुत ही ज़्यादा था। और यहाँ पे आप लोग डे ट्रिप के लिए भी बुक कर सकते हो, क्योंकि हम लोगों ने तो स्टेकेशन लिया था तो हम लोग एक दिन रुके थे। तो नेक्स्ट तो नेक्स्ट डे ट्वेल्व ओ क्लॉक हम लोगों को चेकआउट करना था। तो हम लोग आफ्टरनून तक, यहाँ पे चेक इन का टाइम होता है थ्री पी एम, तो आफ्टरनून को हम लोग थोड़ा पहले पहुँच गए और हम लोग वहाँ पे जाके ही लंच किए। कि हम लोगों ने जो पैकेज लिया था उसमें crab hunting था और ब्रेकफास्ट था और डिनर था, लेकिन लंच इंक्लूडेड नहीं था। तो हम लोग थोड़ा पहले पहुँच गए और पहले हम लोगों ने वहाँ पे लंच कर लिया, जो आला कार्ट हम लोगों को ऑर्डर करना था। तो हम लोगों ने लंच में राइस लिया, दाल लिया और chicken, grill chicken with sauteed vegetables ये सब लिया। और यहाँ से आप लोग देख रहे हैं ये हम लोगों का रूम का व्यू है। रूम से एकदम बीच एकदम नज़दीक है, तो एकदम रूम के बालकनी के साथ ही बीच अटैच्ड है। तो ये पूरा है बीच एरिया, लेकिन flamengo का बीच का ये जो वाला पोर्शन है, ये है राइट साइड वाला पोर्शन और एक साइड है लेफ्ट साइड वाला पोर्शन। तो लेफ्ट साइड वाला पोर्शन में कुछ बहुत पानी में आप नहा नहीं सकते, तो हम लोग राइट साइड वाला पोर्शन में गए थे जहाँ पे हम लोग नहा सकते। तो, तो यहाँ का सिस्टम था कि crab hunting करने से पहले यहाँ पे आपको टी, कॉफ़ी, जूस और कुछ स्टार्टर में समोसा, स्प्रिंग रोल ये सब कुछ देगा। इसके बाद हम लोगों को crab hunting के लिए लेके जाएंगे। तो crab hunting के लिए हम लोगों को एक लाइफ जैकेट दिया है और साथ में एक शूज़ दिए, वहाँ से ही आपको मिलेगा, इसके लिए कुछ अलग से पे करना नहीं पड़ेगा। crab hunting का आपको अलग से पे करना है, तो वो हम लोग एक्चुअली होटल के रूम के साथ ही ले लिए थे कि crab hunting के में भी जाना था हम लोगों को। तो यहाँ पे बहुत सारा बिल्ली भी है, तो मुझे तो बिल्ली से बहुत ही डर लगता है, तो थोड़ा मैं देख के ही चली, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा crab hunting का ये जो छोटा-छोटा बोट है ये सारे बोट में हम लोगों को लेके जाएंगे उमलकोइन मैनग्रोव की तरफ, जहाँ पे ये बोट से हम लोगों को जंप करना पड़ेगा और वहाँ पे हम लोगों को crab हंट करना है खुद ही से, कोई दूसरा नहीं करेंगे, आपको खुद ही से करना है। और उसके लिए हम लोगों को एक hunting रॉड या स्टिक आप जो भी बोल सकते हैं वो दिया। तो उसके साथ ये वाला हो गया। उसके साथ हम लोगों को वहाँ पे बीच समुंदर में जाके, जहाँ पे लेकिन डीप बहुत ज़्यादा नहीं है, वहाँ पे ये सारा जो hunting रॉड्स है ये आपको एक एक लेना है और इसमें आपको खुद ही को crab हंट करना है। ये एक बहुत ही अच्छा activity था और मुझे ये बहुत ही पसंद आया, मतलब बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। तो हम लोग एकदम रेडी हो चुके हैं और हम लोग अभी जा रहे हैं crab hunting करने के लिए। तो एक्चुअली मुझे यहाँ पे इसीलिए जाना था कि मुझे यहाँ पे ये crab hunting का ये पैकेज जो है इसी लेना, ये करना था इसीलिए।
Hello.
Hello. Say hello.
Все, все, все помахали.
तो ये लोग भी हम लोगों के साथ सेम होटल में स्टे कर रहे थे और ये लोग भी हम लोगों के साथ crab hunting में गए। ये जो छोटा छोटा बोट दिख रहा है इसमें सिक्सटीन पीपल करके कैरी करके ये crab hunting के लिए लेके जा रहे हैं। जितना मुझे लगा जो लोग, कोई लोग डे ट्रिप भी कर रहा है तो उन लोगों का ना थोड़ा नियर बाई में शायद लेके जा रहे हैं। जो लोग स्टेकेशन में है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे तो पूरा स्टेकेशन में थे तो इसलिए हम लोगों को ये बहुत ही दूर लेके गए ये मैनग्रोव एरिया से। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे देखिए ये लोग जो हम दूसरा वाला बोट में जो दिख रहा है ये बहुत ही नज़दीक था और ये लोग स्टेकेशन नहीं किया, ये लोग सिर्फ डे ट्रिप के लिए आए थे crab hunting पैकेज के लिए। तो हम लोगों ने तो स्टेकेशन लिया था तो इसलिए हम लोगों को बहुत दूर लेके गए और बहुत दूर लेके जाने के बाद हम लोगों को वहाँ पे जंप करना था पानी में और पानी का गहराई बहुत ज़्यादा नहीं था। पहले जब हम लोग उतरे तब नी लेंथ तक पानी था, लेकिन ताकि मेरा हाइट शॉर्ट है तो थोड़ा थोड़ा देर बाद मेरा कमर तक पानी चला गया। लेकिन ये एक बहुत ही बेहतरीन एक्सपीरियंस था, आप सबको ज़रूर ट्राई करना चाहिए crab hunting. तो अभी हम लोग अंधेरे में पहुंच गए ये उमलकोइन मैनग्रोव के बीच के अंदर। तो जब मैं यहाँ पे पहुँचा, जब मैं बोट पे था तो मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लगा, लेकिन जब मैं यहाँ पे पहुँचा तो मुझे बहुत ही डर लगा। और डर लगा से इससे बेहतर है कि मैंने जितने सारे मूवीज़ देखी है कि क्रोकोडाइल वाला या कोई एनाकोंडा वाला या कोई शार्क वाला, तो मुझे लगा कि ये सब कुछ एकदम हम लोगों को नियर बाई आके खाएगा, ऐसा कुछ लग रहा है, कुछ फीलिंग्स, अजीब सा फीलिंग्स था। लेकिन टच वुड कुछ नहीं हुआ। लेकिन हम लोगों ने यहाँ पे स्नेक्स देखे, फिश तो बहुत सारे थे, मतलब स्नेक्स ऐसे ऐसे आपके बाजू में से जा रहा है तो काफ़ी डर रहा था। और crab भी कभी-कभी उठ के आपके एकदम बॉडी पे लगेगा, ऐसा फील होगा। तो लेकिन अच्छा था, एक्सपीरियंस अच्छा था। और ये हम लोगों के साथ जो लोग गए थे तो उन लोगों को तो फटाफट मिल गया। तो ये देखिए crab हंट किया तो हम लोगों ने बहुत ट्राई किया, मैंने बहुत ट्राई करने के बाद मैंने दो या तीन ही crab पकड़े। और बाकी तो सारे दूसरे लोग बहुत सारे crab हंट किए, क्योंकि मुझसे नहीं हुआ। क्योंकि एक तो फिर मैंने मेरे मुझे पहले फ़ोटो भी लेना था तो थोड़ा फ़ोटो लेने के बाद मैंने कैमरा रख दिया, क्योंकि ये मोबाइल और कैमरा जो भी था तो वो पानी में गिर जाता तो वो आप हंट नहीं कर सकते। तो मुझे crab hunting भी चाहिए था करना तो इसलिए मैंने अपना कैमरा रख दिया तो थोड़ा सा ही मैंने वीडियो लिया। तो crab hunting के बाद हम लोग फ्रेश हो गए और उसके बाद हम लोग आ गए डिनर टेबल पे। तो यहाँ पे बहुत सारा crab का ऑप्शन था। तो जिन लोगों को crab पसंद है वो लोग यहाँ पे जाइए, जितना मर्ज़ी crab खाओ, कोई चार्ज नहीं। इनफैक्ट यहाँ पे crab का सूप भी मिल रहा है, लेकिन मुझे crab और प्रॉन से एलर्जी है तो मैंने बहुत ही मुश्किल से दो crab ट्राई किया। तो क्योंकि मुझे बहुत खाने का मन था, लेकिन एक्चुअली crab मुझे बहुत ही पसंद था, ड्यू टू एलर्जी मैं नहीं खाती crabs और पकाया तो कभी भी नहीं। तो यहाँ पे तो आपको एकदम पका हुआ crab आपको देगा। तो एक एक मैंने ग्रिल crab लिया और एक मैंने मसाला crab लिया, लेकिन हम, मैंने देखा आजू बाजू जितने लोग बैठे हैं भर भर के crab खा रहा है। जितने मतलब आपने उठाया crab तो वो आपको कुक करके देंगे यहाँ के शेफ्स, और टेस्टी भी बहुत था crabs. और एकदम मतलब आपको एक ग्लास दिया जाता है, वो ग्लव्स आप हाथ में पहन लो और पहनने के बाद आप इसको crab को खाओ। तो मैंने बस एक एक ही ट्राई किया और बाकी फूड ऑप्शंस भी बहुत सारे थे, तो ये एक बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था। तो आफ्टर डिनर के बाद यहाँ पे कुछ म्यूज़िक चल रहा था बीच साइड पे, तो यहाँ पे आप लोग बैठ सकते हैं, चाहे तो डांस कर सकते हैं, तो ये एक अच्छा सा टाइम स्पेंड कर सकते हैं। तो उसके बाद आप लोग सोने के लिए चले जाइए। फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग हम लोग जब उठे उसके बाद हम लोगों का ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड था और डिनर भी हम लोगों के साथ इंक्लूडेड ही था। तो ब्रेकफास्ट में इन लोगों का काफ़ी सारा ऑप्शंस था, तो उसमें से हम लोगों ने जो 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 हम लोगों को पसंद आया हम लोग वो वो खाए। मुझे ये वाला बहुत ही पसंद आया, ये कुछ गार्लिक मशरूम टाइप का था, तो मैंने ये बहुत सारा खाया क्योंकि मुझे वो बहुत ही पसंद था। और ऑमलेट और बहुत सारा था, फ्रूट्स था, ये समोसा वमोसा भी था, ब्रेड था, आपका कॉर्नफ्लेक्स था, और जो जो मतलब है चीज़ वीज़ जो मिलेगा, जैम बटर टर्कीज सब कुछ था, वो वहाँ पे उतना कुछ प्रॉब्लम नहीं था। तो आफ्टर ब्रेकफास्ट हम लोग थोड़ा बीच पे गए और थोड़ा बीच पे नहाए और थोड़ा पूल पे भी गए। तो मतलब आधा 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 घंटा, एक घंटा एक घंटा करके बिताए। फिर रूम में आके हम लोग ड्रेसअप होके फिर हम लोग थोड़ी देर बाद ट्वेल्व ओ क्लॉक चेकआउट करके हम लोग घर की तरफ रवाना हो गए। तो ये रहा वहाँ पे कुछ जो फ़ोटोज़ लिए और जो crab हम लोगों ने रात को पकड़े थे उसके पिक्चर्स। तो इतने सारा crab मैंने अकेला नहीं पकड़ा, मैंने सिर्फ दो या तीन ही पकड़ा और बाकी सारे जितने वो सिक्सटीन पीपल हमारे बोट में गए थे तो उन लोगों ने भी पकड़ा था। तो ये हो गया हम लोगों का एक वन डे का स्टेकेशन। आई होप आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा। Please subscribe, like, share and comments. Thanks for watching.